सिद्धु आप तक पकड़ा नहीं गया, लेकिन दोसो से ज़्यादा किसान इस प्रकड़ में जिहार जिल में बंध है और उनके उपर देश दोह का मुकतमा चल रहा है सो से ज़्यादा अंदोलग तो युवा है, वो लापता है, वो कहा है, पोलिस ने उसका क्या क्या, उसे किन देश प्रेमी को है अमारे देश में, अर्नब भोस्वामी, जिसके वज़र से एक निरपराज गत्ती महाराष्ट्रा में उसने अत्माध्या की, करना रनावत, ये द उसको आपका प्रोटेक्शन है, ये राष्ट्य सुरक्षा का मामला है, आप उसके उपर बात नहीं करते हैं, और यही आदमी, ये अर्नब भोस्वामी, जो हमारे मंत्री भैट रहे हैं, प्रकाच जावडेकर जी, हम उसका आधर करते हैं, हमारे महाराष्ट्रा से, क्या ल राष्ट्रे पती जी के अभी भाष्ण पर हम चर्चा कर रहे हैं, कल धर्मेंदर पदान जी यहां बोल रहे थे, और बार बार हमारी तरफ कटाक्षा करके, हमें ये बोल रहे थे कि सच सुनो, सच सुनने से मोक्षप राप्त होता है, हम तो छे साल से सच सुन रहे हैं और जुटकों भी सच मान रहे हैं, लेकिन आज जो चल रहे हमारे देश में जो माहूल है, मैं देखता हूँ, जो सच बूलता है, जो सच लिपता है, उसे गद्दार देश द्रोही बोल दिया जाता है, कल इस बारे में जो चर्चा हम लोगों ने की दिविजे साम ने बहुत उस बारे में कहा है, सर जो सरकार से सवाल पूछेगा, उस पर देश द्रोही का मुकदमा अश्ठोग दिया जाता है, कितने नाम मैं आपको बता सकता हूँ, हमारे सदन में संजे सिंग, जो हमारे सदस है, संजे सिंग, उसके उपर देश द्रोह का मुकदमा है, राधिप सर देशाई जाने बाने पत्रकार, जिसको हमने सरकार ने पदमस्री दिया है, पदमपुरसकार सनमानित किया है, उसको हमने देश द्रोही बना दिया है, शक्ति थरूर जो United Nation में हमारे देश के प्रतिनी दी थे MP है कैमिरेट में थे उसको भी देश-द्रोहिका उसके उपर मुकदमा ठोक दिया है जो सिंगु बाडर पर रिपोर्टिंग करने वाले मंजीत सिंग, धर्मेंदर सिंग और भी ऐसे बहुत से पत्रकार है, या लेखक है, उसको हमने इस कानून के तहट, देश-द्रोहिक के कानून के खिलब मुकदमा ठोक दिया है मुझे लगता है कि हमारे कानून के किताब में से सब IPC धाराय खतम कर दी और सब देश-द्रोहिक के धारा एक, वह रग दी है, डोमिस्टिक फाइलन्स हो, तो भी देश-द्रोह का मुकदमा ठोक देगे पंतब्रधान मोदी हमारे लिए आधर्णिय है, देश के प्रधान मंत्री चेका हम सन्मान करते करते रहेंगे उन्हें प्रचंड बहुमत मिला है देश-चलाने के लिए, हमें मानते हैं, लेकिन बहुमत जो होता है, वो अंकार से नहीं चलाया जाता, बहुमत बड़ा चंचल होता है हमारे मराठी के एक संत है तुकाराम, उसने कहा है, निंदकाचे घर आसावेश हे जारे, उसका मतलब है, जो आपका निंदक है, जो आपके ओपर खिटिसाइद करता है, आपको आईना दिखाता है, वो आपके आसपास रहना चाहिए, उसका घर आपके बगल में रहे लेकिन आज ऐसा है, कि जो निंदा करे, जो टिका करे, आप उसको बदनाम कर देते हो, जैसे किसान अंदोलन, जिस तरह से इस किसान अंदोलन को भी बदनाम करने की कोशिश या साजी चल रही है, मुझे लगता है देश के प्रतिष्टा के लिए ठीक नहीं है, किसानों के लिए ठीक नहीं है, हम सब के लिए ठीक नहीं है, 26 जाने वारी लाल के लिए पर किरंगे का अपमान हुआ, उससे हमारे प्रधान मंतरी बहुत दुखी हो गया, पुरा देश दुखी हो गया, लेकिन लाल के लिए पर किरंगे का अपमान करने वाला जो कोई दिप है वो कौन है किसका आद्मी है उस बारे में तो आप नहीं बता दे वो किसका आद्मी है उसको किस ने ताप कर दी है यह सुद्धू आप तक पकड़ा नहीं गया लेकिन दोसों से जादा किसान इस प्रकड़ में तिहार जिल में बंध है और उनके उपर देश द्रोह का दिया वो पता नहीं है तो यह जो है यह देश द्रोही है अपने हक के लिए लड़ते हैं लेकिन देश प्रेमी को हैं आमारे देश में अरनब गोस्वामी जिसके वज़व से एक निरपराद व्यक्ति महाराष्ट्रा में उसने आत्मात्या की कंगना रनावत यह देश प्र तोड़ दिया हमारा बालकोट स्ट्राइक के बारे में पहले से जानकारी सबको बता दी हां वो आपके शरण में है उसको आपका प्रोटेक्शन है यह राष्ट्रे सुरक्षा का मामला है आप उसके उपर बात नहीं करते और यह आदमी यह अरनब गोस्वामी जो हमारे मंत पुरा जो आप संबाशन जो डायलोग आया है ना तो एक कैबिनेट को भी ठीक नहीं है हमारे सरकार को ठीक नहीं एक मंतरी के बारे में एक ट्वे अंकर जिस भाषा का इस्तमाल करते हारे हम छुड़ हम राजनीटी में हमारे बारे में आप कुछ भी बोलो हम सेन लेगे ल राश्टर पती जी ने अपनी संबोधिन में कहा है भारत जब जब एक जूट हुआ है तब तब उसने असंभव से लगने वाले लक्षों को प्राप्त किया है एक जूटा की बात की है अगर ये बात सच है तो गत तिन महेनों से दिल्ली के सिमा पर किसान अंदोलन की एक ज हजारों की साथ गाजीपूर सिंगू बार्डर पर अपने हक के लिए लड़ रहे हैं और आप इस एक जूटा में आपको देश द्रोह दिखता है प्रीज चेर्मन सर चेर्मन सर ये पंजाब हर्याना और पच्चिम यूपी का किसान पूरे देश के किसानों की लड़ाई ल ठीक नए ये पंजाब का किसान हमारा सिख भाई जब मुगलों से लड़ा तो हम उसे युद्धा कहिते थे जब अंग्रों से लड़ा तो हम उसे देश बक्त कहिते थे करोना वाइरस में लंगर बाट रहा था तो देश प्रेमी था लिकिन आजो अपने हक के लिए लड़त करते हो ये बैरिकेट्स ये किले का जाल अगर आप लड़ा के बर्डर पर करते तो चीन की राइट संजेजी प्र अंदर नहीं आती मैं आपको बताना चाहता हूं सर ये ठीक नहीं है लेकिर या अंदोलन ये अंदोलन जब तक जिंदा है तब तक हिंदुस्तान जिंदाब नहीं क्या करूँ आप आप बाकी बाकी हूं है राइट है राइट है थी तेंक्यों संजेजी